हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोगों को खेतों की सैर कराने जा रहे हैं। तो मैंने पहले आप लोगों के साथ भी एक वीडियो शेयर की थी जो हमने सागवान के पेड़ आपको दिखाए थे, बहुत छोटे थे। तो आज हम फिर से जा रहे हैं अपने खेत पे घूमने। देखेंगे कि बारिश के बाद हमारे पेड़ कैसे हैं, घास तो नहीं उगी है हमारे खेत में। तो हम आज वही सब देखने के लिए जा रहे हैं। तो आप सब लोगों को हम दिखाएंगे, आप सभी लोग हमारे साथ यूं ही बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी करिएगा। तो देखिए ये हमारे खेतों का रास्ता है, खेतों की तरफ जाने का रास्ता है। बहुत ख़राब रास्ता है, यहाँ पर पानी भरा हुआ है, कीचड़ भी भरा हुआ है और हम लोग आराम से निकल रहे हैं। ये देखिए हमारी गाड़ी निकल चुकी है। जो कीचड़ भरा था हमने उसको क्रॉस कर लिया है और अब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। तो आप सभी लोग देखिए कि खेतों में मकान बने हुए हैं। ये हमारे खेतों की तरफ पूरी तरह से प्लाटिंग हो चुकी है। जो हमारे जो हमारे खेत थे सब मकानों में बदल चुके हैं। अब यहाँ पर लोगों के पास खेत नहीं बचे हैं, सारे खेत बिक चुके हैं, सब लोगों ने प्लाटिंग कर ली है और खेतों में मकान भी खड़े हो चुके हैं। तो बारिश की वजह से रास्ता पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। तो देखिए बीच में गड्ढे बने हुए हैं और गड्ढों के अंदर ईंटें भरे हुए हैं। तो अब हम अपने खेत पर आ चुके हैं और हम आज अपने खेत पर दो पेड़ और लाए हैं। गमले में जो लगे थे काफ़ी बड़े हो रहे थे पेड़, तो गमले में गमला छोटा होने की वजह से काफ़ी अच्छे से ये ग्रोथ नहीं कर पा रहे थे, तो इसलिए हम इनको गमले से निकाल कर अपने खेत में लगाने के लिए आए हैं। एक हम मौसम्बी का पेड़ लेकर आए हैं और एक फ्लावर का है यूं ही, तो उसको भी हम लगा देंगे। सो प्लांट है और एक मौसम्मी का पेड़ है, वो हम लगा देंगे। हमने अमरूद का पेड़ भी दो चार दिन पहले यहाँ पर लगाया था। और आप सभी लोग देखिए कि हमारी दीवार थोड़ी सी टूट गई है। कि देखिए दीवार हमारी टूट गई है जानवरों की वजह से। जानवरों ने हमारी दीवार को गिरा दिया है या पता नहीं आंधी की वजह से हमारी ये दीवार गिर गई है, हमें पता नहीं है। और आज हम बहुत दिनों के बाद आए हुए हैं। तो ये हमारा गेट बंद है, रस्सी से बंधा हुआ है। तो देखिए हमारे आयुष्मान इसको खोल रहे हैं और इन्होंने ये गेट भी खोल दिया है। तो अब हम चलते हैं अंदर और आप सभी लोगों को दिखाएंगे कि हमारे सागवान के पेड़ कितने बड़े-बड़े हुए हैं और हमारे खेतों में घास है या नहीं है। देखिए हमारे खेतों में तो घास है, हमने इसमें दवा डाली थी घास ख़त्म करने वाली, लेकिन अभी पूरी तरह से घास ख़त्म नहीं हुई है। बहुत सारी घास ऐसी जो कि सूख गई है और बहुत सी घास है जो कि हरी खड़ी हुई है। तो बारिश का मौसम है, पानी तो खूब बरसता है और यहाँ पर झील का किनारा भी है तो हमारे खेत में थोड़ा नमी भी ज़्यादा रहती है। तो देखिए प्लांट हमारे बड़े हो चुके हैं, हमने जब आपके साथ शेयर किए थे तो ये बहुत छोटे थे और अब ये हमारे पेड़ बराबर के हो गए हैं, बल्कि कोई कोई पेड़ हमसे ज़्यादा बड़ा हो गया है, हमारी लंबाई के हिसाब से बहुत बड़े बड़े पेड़ हो चुके हैं। तो अभी पहले हम ये अपने प्लांट लगा देंगे यहाँ पर, उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे, पूरा खेत हम आपको घुमाएंगे। तो हम इसी जगह पर मौसमी का पेड़ लगाएंगे। तो देखिए मौसमी का पेड़ हमारा लग जाएगा और यहाँ पर उसको ज़्यादा मिट्टी मिलेगी तो ये हमारा पेड़ बहुत जल्दी से बड़ा हो जाएगा और इसमें फल भी लगने लगेंगे। तो इसीलिए हम गमले से निकाल कर इसको ले आए हैं। गमले में हम इसको लगाए हुए थे तो ज़्यादा ये ग्रोथ नहीं कर पा रहा था। ये पेड़ एक साल से इतना ही बड़ा था, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसको ज़्यादा मिट्टी में लगाएं, तो इसलिए हम इसको खेत पर लेकर आए हुए हैं और इसको लगा रहे हैं। ये आयुष्मान के पापा हैं जो कि मिट्टी खोदेंगे और यहीं पे गड्ढा बनाएंगे, उसके बाद इस पेड़ को लगा देंगे। आप सब लोग देखते रहिए कि हम पेड़ को कैसे लगा रहे हैं। इसमें गोबर की खाद भी डाली जाएगी और उसके बाद इस पेड़ को इसी में रख दिया जाएगा, मिट्टी डाल दी जाएगी। देखिए हमारा मौसम्मी का पेड़ लग चुका है। और अभी हम एक चीज़ और लेकर आए हैं फ्रेंड्स, हम लाए हैं गिलोय, जो कि कोरोना टाइम पे गिलोय की बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही थी, नहीं मिल रही थी। तो हमारे खेत में नीम का पेड़ था, तो हम घर से गमले से स्टिक ले आए हैं। कहते हैं कि नीम के पास लगी हुई गिलोय बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जो गिलोय नीम के पौधे पर चढ़ी होती है वो ज़्यादा असरदार होती है। तो इसीलिए हमने सोचा क्यों ना हम अपने खेत के नीम के नीचे ही गिलोय की स्टिक लगा देंगे, तो ये हमारी गिलोय नीम पे चढ़ जाएगी। तो आप देखिए हमारी जो नीम है बहुत ज़्यादा छोटी है, कितनी पतली पेड़ी है इसकी जो दिखाई दे रही है। तो हम इसी के बगल में ही गिलोय भी लगा देंगे ताकि ये हमारी जो गिलोय रहेगी बड़ी हो जाएगी, तो इसी नीम के पेड़ के ऊपर चढ़ जाएगी। और हम जब कभी-कभी आया करेंगे तो हमें काफ़ी हेल्प मिल जाया करेगी। हम यहीं से गिलोय की पत्तियाँ तोड़ कर ले जाया करेंगे। तो देखिए ये हमारी नीम है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो हमने आपको पूरी नीम दिखा दी है। इसी के नीचे हमने गिलोय भी लगा दी है। और आगे बढ़ते हैं, हम आपको पास से गिलोय की स्टिक दिखाते हैं। तो आप सब लोग देखिए कि हम आपको गिलोय की स्टिक दिखा रहे हैं। हमने गमले में लगाई थी, लॉकडाउन के टाइम पे लगाई थी और वो लगी हुई थी बहुत दिनों से, और अभी हम उसको काट कर ले आए हैं। उसी में से थोड़ी सी स्टिक लाए हैं और हमारे गमले में लगी हुई है। तो आप लोग पास से हमारे इस गिलोय को देखिए। तो ये देखिए हमने गिलोय लगा दी है और मिट्टी में बहुत ज़्यादा नमी है तो ये अपने आप से हरी हो जाएगी, ज़्यादा बोलना नहीं पड़ेगा इसमें, इसकी ज़्यादा देखरेख भी नहीं करने करनी पड़ेगी।
फ्रेंड्स हमारा चप्पल टूट गया है, अब हमको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी क्योंकि यहाँ पर कांटे भी हैं। क्या करेंगे?
तो फ्रेंड्स चप्पल टूट गई है तो देखिए, वो देखिए चप्पल हमको बगल से मिली जा रही है। ये हमारे पड़ोस में हैं जो मकान बनाए हुए हैं, रहते हैं वहीं से, वहीं पे, तो उनकी चप्पल हमने ले ली है और इन्हीं के चप्पल पहनकर हम अपना पूरा खेत घूमेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे भी। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं कि नंगे पैर बिल्कुल भी घूमने वाला नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा घास है, कूड़ा भी बहुत ज़्यादा है। और ये हमारा खेत बहुत दूर पड़ता है घर से, तो हम लोग जल्दी जल्दी जा भी नहीं पाते हैं, तो इसी वजह से यहाँ पर नंगे पैर बिल्कुल भी घूमने वाला नहीं है। तो देखिए हमारे प्लांट कितने बड़े बड़े से हो गए हैं, हमने आपको पहले दिखाए थे तो बहुत छोटे थे और ये हमारे प्लांट बहुत जल्दी बड़े हुए हैं। ये सागवान के प्लांट हैं और अभी हमारा एक पेड़ लगा लगना बाकी है, हम उसको भी दिखाएंगे आपको, उसके साथ कैसे लगाएंगे हम उसको भी आपको बताएंगे। हम उस पेड़ को पीछे वाले गेट पर लगाएंगे, जो कि गेट हमारा झील की तरफ खुलता है, तो हम झील वाले गेट पर, वो फ्लावर का प्लांट है तो उसको हम अपने उस वाले गेट पर बाहर लगाएंगे, वो भी हम अभी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो देखिए पूरे खेत में कितना ज़्यादा जंगल है। हमने यहाँ पर लेबर भी डाले थे, लेकिन जब मौसम ख़राब हुआ तो लेबर मिस्त्री ने अपनी छुट्टी कर ली और फिर दोबारा वो लोग नहीं आए हैं। अब यहाँ घर से दूरी होने की वजह से हम ज़्यादा इसकी देख रेख भी नहीं कर पा रहे हैं। हफ्ता पंद्रह दिन में हमारा यहाँ आना होता है। तो आज हम तो आए हैं, लगभग तीन तीन महीने बाद आए होंगे। हस्बैंड हमारे आते रह, आते जाते रहते हैं, लेकिन हमारा आना जाना नहीं हो पाता है। तो ये देखिए हमारा दूसरा गेट है जो कि झील की तरफ खुलता है। उस तरफ देखिए पूरा पानी भरा हुआ है, सिंघाड़े लगे हुए हैं। तो ये झील है, ये हमारे खेत का पिछवाड़ा है, तो हमने पीछे भी एक गेट लगाया है।
तो ये हमारी दीवार है पूरी। तो आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ पानी पानी दिखाई दे रहा है पीछे की तरफ। तो ये पीछे झील है, इसी की वजह से हमारे खेत में बराबर नमी बनी रहती है। और अब हम इसी गेट के पास ये फ्लावर का प्लांट लगाएंगे। इसको यहाँ बहुत ज़्यादा घास लगी हुई है तो इसको साफ़ करेंगे और यहीं पर ये वाला प्लांट भी हम लगवा देंगे। अब हम आपको पीछे की तरफ से अपना पूरा खेत दिखा रहे हैं। तो देखिए पेड़ हमारे कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, कितने बड़े-बड़े से पेड़ हो गए हैं। बस थोड़ा सा इनकी देख रेख करने की ज़रूरत है। ये इधर के जो पेड़ हैं, हमारे झील की तरफ जो पेड़ हैं वो काफ़ी बड़े पेड़ हो गए हैं और जो सामने की तरफ पेड़ हैं वो अभी बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हुए हैं, वो काफ़ी छोटे हैं। तो आगे वाले जो हमारे पेड़ थे उनकी हम देख रेख कर पा रहे हैं, लेकिन उतना नहीं कर पा रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए कीड़े भी, कीड़ा भी लग चुका है, पत्ते सारे कीड़े ने कुतर दिए हैं। और अब हम लोग बाहर की तरफ जा रहे हैं क्योंकि हमने पेड़ लगा दिया है, पीछे का गेट भी हमने बंद कर दिया है और अब हम जा रहे हैं आगे अपना थोड़ा सा खेत घूम रहे हैं। कीड़ा बहुत बुरी तरह से लगा हुआ है और कीड़े के लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, दवाई डालनी पड़ेगी, नहीं तो ये हमारे सारे पेड़ बेकार हो जाएंगे। कीड़ा सारे पेड़ों को बेकार कर देगा, इसलिए हम यही चाहते हैं कि हम जल्दी से जल्दी दवाई डालें, नहीं तो ये हमारे सारे पेड़ बेकार हो जाएंगे, हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि कोई भी पत्ता अच्छा नहीं है, सारे पत्ते कीड़े ने खाए हैं। ये देखिए पूरी तरह से कीड़े ने कुतर डाले हैं, कोई कोई पत्ता तो पूरी तरह से साफ़ ही कर दिया है। तो इसलिए हमको इसमें दवा ज़रूर डालनी पड़ेगी। तो हमारे, हमारा खेत आपको कैसा लगा, हमारे प्लांट आपको कैसे लगे, हमें कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए आगे का है जो, ये पेड़ बहुत छोटे हैं आगे वाले, और पीछे की तरफ के पेड़ जो हैं वो हमारे बड़े-बड़े हैं।
तो आज हम बहुत दिनों बाद घूमने आए हैं अपने खेत पर। आज मेरा मन हुआ कि चलो खेत घूम आते हैं, तो इसीलिए हम खेत घूमने आए हैं, क्योंकि टाइम नहीं मिल पाता है इतना कि हम रोज़ आ पाएँ या हफ्ते में आ पाएँ। तो आज हमको आए हुए तीन महीने हो चुके हैं। तीन महीने के बाद आज हम आए हैं। दो से तीन महीना पहले हमने आपको वीडियो दी थी और फिर बीच में हम नहीं आ पाए, तो आज हम आए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना हम आप लोगों को भी खेतों की सैर कराएं, खेत घुमाएं। तो देखिए धूप भी हो रही है, धूप बहुत तेज़ है, लेकिन धूप के साथ साथ हवा भी चल रही है, तो उलझन नहीं आ रही है, अच्छा लग रहा है। तो हम लोग आज घूम रहे हैं और बहुत सारी हम लोगों ने सेल्फी भी खींची है। अभी हमें जाना है बच्चों के स्कूल, इधर से ही हम जाएंगे बच्चों के स्कूल से होते हुए, बच्चों को स्कूल से लेंगे और फिर घर जाएंगे। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। फिर मिलेंगे आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।